Hello students, welcome back to elitetutors। चलिए इस वीडियो में हम uh, शुरू करने वाले हैं पाठ क्रमांक पाँचवा, जिसका नाम है मोठे होत असलेल्या मुलांनो, मतलब वो बच्चे जो अभी बड़े हो रहे हैं जैसे कि आप लोग। और इसको लिखा है डॉक्टर अनिल काकोडकर, जिनके बारे में अगर आप नेट पे सर्च करोगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितनी ग्रेट पर्सनालिटी हैं। तो चलिए, इन्होंने अपने दो एक्सपीरियंस यहाँ पे शेयर किया है, वही आपको यहाँ पे समझना है। तो देखिए, पत्र है ये एक लेटर है और इसीलिए यहाँ पे क्या लिखा है कि मोठे होत असलेल्या मुलांनो, और उनके लिए क्या संदेश है यहाँ पे लिखा है। आ, क्या कहते हैं देखिए डॉक्टर अनिल कि या पत्रातून मी तुम्हाला माझे बार्कमधील दोन अनुभव सांगणार आहे। तो राइटर कहते हैं कि इस पत्र के द्वारा, इस पत्र में मैं तुम्हें, मी तुम्हाला, मैं तुम्हें, माझे मेरा बार्कमधील दोन अनुभव सांगणार आहे। बार्क में मतलब ये है बार्क, इसके बारे में आप को राइटर बताने वाले हैं। तो बार्कमधील दोन अनुभव सांगणार आहे, दो ऐसा एक्सपीरियंस बताने वाला हूँ मैं, ऐसा कोई दो एक्सपीरियंस बताने वाला हूँ, दो अपना अनुभव बताने वाला हूँ। मला खात्री आहे, और मुझे खात्री है मतलब विश्वास है, एकदम यकीन है। मला खात्री आहे माझे हे दोन अनुभव, मेरा ये जो दो एक्सपीरियंस मैं शेयर करने वाला हूँ, तुम्हाला अधिक अभ्यास करून तुमच्या भूमिका निश्चित करायला मदत करतील। मतलब मेरा ये जो दो एक्सपीरियंस है वो तुमको और ज़्यादा अभ्यास करने के लिए, और ज़्यादा पढ़ाई करने के लिए, और आपका जो भूमिका निश्चित करायला मतलब जीवन, जीवन विषयक दृष्टिकोण ठाम करने, मतलब आपको अपने जीवन में क्या करना है, आपको क्या बनना है, उसको निश्चित करने के लिए आपको मदद करेगा। मेरा जो दो एक्सपीरियंस है या उस भूमिका में को पाने के लिए आपको ऐसे कौन से नियम को, ऐसे कौन से प्रिंसिपल्स को फॉलो करना पड़ेगा जिससे आपको वो जो आपका जो लक्ष्य है वो आपको मिल जाएगा, वो आपको, वो मैं खातरी से बता सकता हूँ, मतलब मैं यकीन से बता सकता हूँ कि अगर मेरे ये दो अनुभव आपने समझा है, समझ लिया है सच में, तो आपने जो भी लक्ष्य अपने जीवन में सोचा होगा वो आप प्राप्त कर पाओगे। तर मुलांनो, तो चलिए बच्चों, राइटर ने ऐसा कहा है। फिर बोला कि आधी मतलब सबसे पहले, आधी मतलब प्रथम। देखिए यहाँ पे जीवन विषयक दृष्टिकोण ठाम करने का मतलब है भविष्य निश्चित करने, आपको भविष्य में क्या करना है उसके लिए भविष्य निश्चित करने में, मतलब आपके भविष्य में आपको क्या बनना है उसके लिए मैंने यहाँ पे बताया कि वो मदद करेगा राइटर के दो एक्सपीरियंस। और आधी का मतलब प्रथम, सबसे पहले, मतलब दो एक्सपीरियंस, दो अनुभव जो बताने वाले हैं उसमें सबसे पहले मी माझे दोन अनुभव सांगतो। मतलब राइटर ये कहते हैं कि सबसे पहले मैं कुछ भी और कुछ और बताऊं, मैं अपने दोनों अनुभव बताना चाहता हूं क्योंकि वही मेन यहाँ पे राइटर ने बताया है। हे दोन ही अनुभव, ये जो दोनों एक्सपीरियंस मैं आपको बताने वाला हूँ, मी कॉलेज संपवून, मैंने अपने कॉलेज को जब ख़त्म किया, बार्कमध्ये ट्रेनिंग स्कूलला गेलो और मैं बार्क में जब ट्रेनिंग के लिए गया, ट्रेनिंग स्कूल में जब गया, तेव्हाचे आहेत। तब के वो दो एक्सपीरियंस है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला, आपको बताने वाला हूँ। अरे हो, तो राइटर ने बोला अरे हाँ, बार्क म्हणजे काय असा प्रश्न तुम्हाला पडला असेल। तो मैंने पहले बताया था कि राइटर आगे बताने वाले हैं कि बार्क का मतलब क्या है, ऐसा सवाल आपके मन में आया होगा। तो वो यहाँ पे लिखा है कि बार्क म्हणजे काय असा प्रश्न तुम्हाला पडला असेल, मतलब ये प्रश्न तुम्हारे दिमाग में ज़रूर आया होगा कि बार्क बार्क जो यहाँ पे सुना जा रहा है वो है क्या आखिर चीज़। तो सांगतो, राइटर ने कहा मैं बताता हूँ। बार्क हे भाभा ॲटॉमिक रिसर्च सेंटर म्हणजे भाभा अणुसंशोधन केंद्र या नावाचे लघुरूप आहे। लघुरूप मतलब शॉर्ट फॉर्म, शॉर्ट फॉर्म। होमी भाभा यांनी भारतातील अणुसंशोधनाचा पाया घातला। पाया घातला का मतलब है शुरुआत केला। मतलब यहाँ तक आप समझिए कि डॉक्टर होमी भाभा इन्होंने भाभा एटॉमिक संच भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का पाया घातला, मतलब उन्होंने ही उसका फाउंडेशन किया, शुरुआत किया है। और लघु रूप का मतलब है शॉर्ट फॉर्म मैंने बताया। तो यहाँ पे लिखा है कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का शॉर्ट फॉर्म है बी हो गया, फिर ए हो गया, फिर आर हो गया और फिर सी हो गया। तो जिसको मिला के आप बोल सकते हो बार्क। आपको पता भी होगा, जिनको नहीं पता है मैं उनके लिए बताया। और जिसको आप Marathi में अगर चेंज करते हो, समझते हो, तो उसका है भाभा अणुसंशोधन केंद्र। तो राइटर ने आप आपको बता दिया है कि जिस बार्क के बारे में वो यहाँ पे चर्चा कर रहा था वो बार्क आखिर क्या है। फिर आगे क्या लिखा देखिए, म्हणून त्यांचे नाव या संस्थेला दिले आहे। और इसीलिए मतलब डॉक्टर होमी भाभा ने ही पाया आ, मतलब फाउंडेशन किया है, उसको उसकी शुरुआत किया है। इसीलिए जो इस संशोधन केंद्र का जो नाम है वो खुद ही भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है, मतलब उन्हीं के नाम के ऊपर है। इसीलिए यहाँ पे लिखा है कि म्हणून त्यांचे नाव या संस्थेला दिले आहेत, दिले आहे। आगे क्या लिखा देखिए कि तर बार्क ही संस्था आता आता प्रचंड मोठी आहे। मतलब राइटर कहता है कि बार जो बार्क जो है, सॉरी बार्क बार्क ही संस्था, बार्क की जो संस्था है अब ये बहुत प्रचंड हो गई है। प्रचंड मतलब बहुत विशाल हो गई है, बहुत उसका मतलब विस्तार बहुत दूरों तक जा चुका है। और प्रचंड का मतलब मोठी, एक मिनट, प्रचंड मतलब भव्य समझिए, विशाल समझिए। तो तर बार्क ही संस्था आता प्रचंड मोठी आहे, आज बहुत ज़्यादा बड़ी हो चुकी है। पण क्योंकि राइटर ये भी बता रहे कि लेकिन मी तिथे ट्रेनिंग स्कूलला गेलो गेलो तेव्हा, जब वो ट्रेनिंग स्कूल के लिए गया था, जब वो अपने कॉलेज को ख़त्म करके जब गया था, तो पण मी तिथे ट्रेनिंग स्कूलला गेलो तेव्हा ती संस्था सुरू होऊन जेमतेम सात वर्षे झाली होती। जेमतेम मतलब फक्त, सिर्फ, मतलब जब राइटर गया था वहाँ पे तो सात साल ही हुआ था उस रिसर्च सेंटर को शुरू होके, लेकिन आज अगर बोला जाए तो आज वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका है।
आम्ही जवळपास शंभर मुले मुली होतो। तो राइटर कहता है कि हम लोग लगभग जवळपास आसपास में सौ बच्चे थे, लड़कियां और लड़के और लड़कियां मिलकर। फिर आगे लिखा कि मी ट्रेनिंग स्कूलला असताना, जब मैं ट्रेनिंग स्कूल में था, होमी भाभा तीन चार वेळा आले होते। तो राइटर कहता है कि जब मैं ट्रेनिंग स्कूल में था, जब मैं ट्रेनिंग ले रहा था, तो खुद डॉक्टर होमी भाभा तीन से चार बार आए थे। प्रचंड स्फूर्तिदायक, बेहद ज़्यादा उत्साही इंसान, मतलब जो हमेशा एक्टिव रहता है, जो अपने सारे कामों को अंजाम बराबर देता रहता है, जो आराम नहीं करता है, जो आलस नहीं लाता है। तो राइटर ने कहा कि प्रचंड स्फूर्तिदायक व्यक्तिमत्व, ऐसे वो पर्सनैलिटी थी, व्यक्ति व्यक्तिमत्व मतलब पर्सनैलिटी। तो वो इंसान का जो पर्सनैलिटी था वो एक स्फूर्तिदायक पर्सनैलिटी था, होते ते, मतलब वो ऐसे थे। एकदा एक बार आम्ही त्यांना विचारले, तो राइटर कहता है कि एक बार आम्ही मतलब हम बच्चों ने त्यांना विचारलं, हम लोग ने उनसे पूछा, आम्ही इतकी मुलं मुली आहोत, हम लोग इतने सारे बच्चे हैं, पण सर्वांना, लेकिन सबके लिए पुरेल इतकं काम कुठे आहे तिथं। मतलब हम लोग इतने सारे लोग हैं, लेकिन हर सब मतलब सभी बच्चों के लिए पूरा होने लायक यहाँ पे इतने काम कहाँ हैं। मतलब राइटर के अनुसार हम लोग जितने लोग हैं उनके लिए उतना काम ही नहीं है। पूरे मतलब पूरे सा मतलब पर्याप्त, उतना सफिशिएंट, उतना काम तुम्हारे पास या तुम्हारे पास नहीं कहा उसने, राइटर ने, उन्होंने कहा कि इतना काम यहाँ पे कहाँ है, मतलब हमको काम यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा हमारे संख्या के अनुसार। ते म्हणाले, तो डॉक्टर होमी भाभा ने क्या कहा, तुम्ही त्याची काळजी का करता, तुम लोग उसकी चिंता क्यों कर रहे हो, काम की चिंता तुम क्यों कर रहे हो। चलिए आगे चलते हैं, इजी था ये, आगे चलते हैं। तुम्ही सर्वजण, तुम लोग सब लोग संशोधन करत रहा, तुम कुछ न कुछ रिसर्च करते रहो, कुछ न कुछ तलाशते रहो, कुछ न कुछ सोचते रहो। त्यासाठी सरकारला खर्च किती येतो याचा आत्ता विचार करू नका। मात्र एक करा, एक मिनट, कि आप सिर्फ संशोधन करते रहिए, आप रिसर्च करते रहिए, सोचते रहिए, और उसके लिए जो भी आप सोचोगे, जो भी रिसर्च करोगे, उस चीज़ को पाने के लिए, उस चीज़ को लाने के लिए, लाइव लाने के लिए या उसको इन्वेंट करने के लिए, त्यासाठी सरकारला खर्च, गवर्नमेंट को जो भी खर्च लगेगा वो कितना लगेगा, येतो, किती येतो याचा आत्ता विचार करू नका। अभी वो विचार मत करो कि उसके लिए कितना खर्च आएगा। मात्र एक करा, हाँ एक काम करो, तुम्ही स्वतःचं काम निर्माण करा, मतलब तुम खुद का काम खुद निर्माण करो, किसी से पूछो मत। यहाँ पे देखो, आप खुद पता लगाओ आपको क्या काम करना है। आपण काय काम करायचे हे तुम्ही स्वतःच ठरवा। हमें क्या काम करना है ये आप खुद ही फैसला करो, खुद ही ठहराओ, मतलब उसे खुद ही सोचो।
बॉसने सांगितलं तेवढंच काम करायचं आणि सांगितलं नसेल तर आपल्याला कामच नाही असं समजायचं, हे चूक आहे। हे चूक आहे। चूक मतलब, अ, गलत काम, अ, दोषी है, गलती है आपकी। मतलब हमको बॉस ने जो बोल दिया है उतना ही काम करना है और सांगितलं नसेल, अगर बॉस ने फिर उसके बाद कुछ नहीं बोला है तर आपल्याला कामच नहीं, तो अपने पास काम ही नहीं है, ऐसा समझना, अगर आप ऐसा सोचते हो तो ये आपकी गलती है। ही प्रवृत्ति, ही प्रवृत्ति गेली पाहिजे। ये जो आपकी आदत है, स्वभाव है, ये आपका जाना चाहिए। अगर आप ये स्वभाव के हो कि आपके बॉस ने जितना काम बोला है उतना करना है, उसके बाद अगर बॉस ने कुछ नहीं बोला है तो कुछ नहीं करना है, तो ये आपकी गलती है। ये चीज़ आप, अ, सुधार लो। भाभांनी सांगितलेल्या हा मुद्दा, ये जो मुद्दा था, धड़ा, ये जो लेसन था, सीख जो थी, माझ्या मनावर, मेरे मन में कोरला गेला। कोरला मतलब कायम राहिला, हमेशा के लिए मेरे दिमाग में वो चीज़ बैठ गया। बाबा ने जो, अ, होमी भाभा ने ये जो बात बताया था। आणि मुलांनो, और राइटर खुद अब बोलते हैं आप हमारे लिए, आपके लिए, कि स्वानुभवाने सांगतो, मतलब मेरा जो खुद का अनुभव है, मैंने जो एक्सपीरियंस खुद पाया है, उससे मैं ये कहता हूँ, एकदा हे लक्षात आलं ना, अगर ये बात आपके मन में आ गया ना, तर स्काई इज़ द लिमिट, तो आपके लिए स्काई इज़ द लिमिट है। स्काई इज़ द लिमिट का मतलब है अमर्याद, जैसे आसमान का कोई लिमिट नहीं है, वैसे आपके लिए स्काई एक लिमिट बना लीजिए, तो आपके पास लिमिट का इस, आ, देखिए यहाँ पे समझ जाइए कि लिमिट आप नहीं बना सकते हो स्काई को, मतलब आप बेहिसाब काम कर सकते हो। जब आपको ये प्रवृत्ति समझ में आता है, क्या प्रवृत्ति, जैसे अगर आपको टीचर ने पढ़ाया, फिर आपको पढ़ने बोला है, उसके बाद, अ, आप सोचते हो कि चलो, या ऐसा समझिए आप, अ, आपका स्कूल में, अ, लेक्चर हुआ और आप घर पे जाके, अ, स्कूल में जो भी होमवर्क था वो आपने किया और चुप बैठ गए, फिर आपने सोचा कि अब क्या करना है, तो ये प्रवृत्ति आपकी गलत है। आप और सोचो कि और, अ, आप बुक में क्या पढ़ सकते हो, किस तरीके के पेपर आते हैं, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, किस तरह मार्क्स स्कोर किया जाएगा, तब आपके अंदर आपका जो लेवल है पढ़ने का वो बढ़ेगा और आप अच्छे मार्क्स, अ, स्कोर कर सकते हो। और तब आपके लिए स्काई इज़ द लिमिट है, मतलब आप, अ, बिना रुके आप अपने काम को करते चले जाओगे। तो ये प्रवृत्ति पहले अगर आपके दिमाग में आ जाती है तब, तो एक बार यहाँ पे फिर से देखते हैं कि बॉसने सांगितलं तेवढंच काम करायचं, बॉस ने कहा उतना ही काम करना, आणि सांगितलं नसेल और अगर और आगे नहीं कहा है तर आपल्याला कामच नाही, तो अपने को काम ही नहीं है असं समजाय, असं समजायचं हे चूक आहे। अगर ऐसा समझ रहे हो तो ये आपकी गलती है। ही प्रवृत्ति गेली पाहिजे, और ये जो आदत है, स्वभाव है, ये आपकी जानी चाहिए, नहीं रहना चाहिए। भाभांनी सांगितलेला हा मुद्दा, बाबा ने ये जो धड़ा, ये जो सीख हमको कहा था, माझ्या मनावर कोरला गेला, ये मेरे मन में एकदम कायम हमेशा के लिए टिक गया। आणि मुलांनो और बच्चों, स्वअनुभवाने, मतलब मेरा खुद का जो अनुभव है उससे, अनुभव है उससे मैं ये कहता हूँ आपको कि एकदा हे लक्षात आले, अगर ये बात जो बाबा ने मुझे बताया अगर ये आपके दिमाग में आ जाता है तो स्काई इज द लिमिट, तब आपको करने के लिए आपके पास कोई मर्यादा नहीं है, लिमिट नहीं है। चलिए आगे देखते हैं।
बोट धरून चालवणं किंवा दिशा दाखवणं हे पहिल्या आठ दहा वर्षापर्यंत ठीक आहे। राइटर कहते हैं कि उंगली पकड़ कर चलाना और या डायरेक्शन दिशा दाखवणं मतलब किसी दिशा को दिखाना, हे पहिल्या आठ दहा वर्षापर्यंत ठीक है। राइटर कहता है कि आपकी उम्र अगर आठ दस साल तक है तो आपके पेरेंट्स, आपके टीचर्स अगर कुछ सिखा रहे हैं बार बार, आप उन्हीं के ऊपर डिपेंड हो तो ये ठीक है तब तक की उम्र के लिए जब आप आठ से दस साल हो या एक दो साल आप और भी ले लीजिए। आवश्यक है, आवश्यक ही है और ये ज़रूरी भी, बिकॉज मतलब राइटर का ये मानना है कि इसके पहले या इस उम्र तक आप खुद से कोई फैसला कर भी नहीं पाओगे। पण लेकिन अंतिमतः, लेकिन आखिर में स्वतःच स्वतःला सक्षम करता आलं पाहिजे। तो बाद में, अंतिम में, आखिर में खुद को खुद से, खुद सॉरी स्वतः खुद खुद को ही सक्षम करने आना चाहिए। सक्षम का मतलब है यहाँ पे लिखा है एक मिनट, कार्यक्षम मतलब आपको कार्य क्या करना है और कार्य कर पाना ये आपको आना चाहिए। ऊर्जा मिळवता, एनर्जी, शक्ति, ताकत, तो ऊर्जा मिळवता आली पाहिजे मतलब आपको ताकत मिलना चाहिए। जैसे आपको पढ़ाई करने में लेजीनेस आ रहा है, कंटाल आ रहा है, तो आपके मन में एक ऐसी विचार आना चाहिए, ऐसी बातें आना चाहिए, ऐसी इन, इनके अनुभव आना चाहिए कि तुरंत आपके मन में अचानक एक ऊर्जा ऊर्जा आता है, एक ताकत आती है कि आप बोलते हो कि नहीं, लेजीनेस से क्या मिलेगा मुझे, पड़े पड़े दिन भर बीत जाएगा और कुछ हासिल तो नहीं होने लगा, अगर मैंने पढ़ के बिता दिया तो मेरा काफ़ी पढ़ाई हो जाएगा। तो ऊर्जा मिळवता आली पाहिजे, ये बात आपको आना चाहिए, ऐसा सोच आपके अंदर आना चाहिए पहले। आणि स्वतःचे मार्ग शोधता आले पाहिजे। और आपको फ्यूचर में क्या करना है ये अभी से आपको तय करना है। मैं अभी तक डिसाइड नहीं किया हूँ, ये सारी चीज़ अगर आप सोचते बैठोगे तो लेट हो जाएगा और आप भविष्य में आप अपने मार्ग को पा नहीं पाओगे। इसके लिए स्वतःचे मार्ग शोधता आले पाहिजे, आपको अपना रास्ता खुद ढूंढने आना चाहिए, ये आपका काम होना चाहिए। ये राइटर ने अपना पहला एक्सपीरियंस बताया जिसको आपको समझना है। दूसरा क्या लिखा देखिए, आता दूसरा अनुभव सांगतो। राइटर कहता है कि अब मैं आपको दूसरा एक्सपीरियंस बताता हूँ कि ट्रेनिंग स्कूलमधील प्रशिक्षण संपवून, ट्रेनिंग स्कूल में जब मैंने ट्रेनिंग ख़त्म किया, मेरा ट्रेनिंग का डिग्री या मेरा जो सर्टिफिकेट था जो वो पूरा हो गया, मी बार्कमध्ये, फिर मैं वापस से बार्क में इंजीनियर म्हणून ज्वाइन झालो। अब मैं एक बाकायदा मतलब एक प्रॉपर एक इंजीनियर जैसा मैं वहाँ पे ज्वाइन हो गया, मैं एक इंजीनियर के हैसियत से वहाँ पे ज्वाइन हो गया। तेव्हा तब तिथे वहाँ पे मेटलाइजिंग या मेटलाइजिंग प्रक्रियेवर मला काम करायला सांग सांगण्यात आले। तो मुझे एक कहा गया कि आपको यहाँ पे काम करना, कहाँ पे, मेटलाइजिंग। मेटलाइजिंग मतलब देखिए ऐसा लेयर्स करना दूसरे मेटल्स का, आ, आपने देखा रहेगा ये सारी चीज़ साइंस में। तो इस प्रक्रिया पे आपको काम करना है, ऐसा राइटर को कहा गया।
आमच्याकडे त्यासाठी यंत्रसामग्री होती। राइटर कहता है कि हाँ, उस काम को करने के लिए हमारे पास यंत्र सामग्री थी। यंत्र सामग्री का मतलब है यांत्रिक उपकरण, मतलब मशीन जो भी लगेगा वो सारे, या टूल्स जो भी लगेंगे वो सारे चीज़ अवेलेबल थे वहाँ पे। पण लेकिन कोणीही ती वापरली नव्हती, लेकिन अभी तक किसी ने वापरा नहीं था, उसका यूज़ नहीं किया था। वापरली मतलब आपको मालूम है उपयोग नहीं किया था। म्हणून मी म्हणालो, और इसीलिए राइटर कहता है कि मैंने कहा मी यावर काम करतो, मैं मेटलाइजिंग पे काम करूंगा, ये मशीन कब से पड़ी हुई है और किसी ने अभी तक इसका यूज़ नहीं किया है, तो कुछ हो सकता है उसमें कुछ दुरुस्ती की ज़रूरत पड़े, कुछ सुधार करना पड़े। तो राइटर कहता है कि मी यावर काम करतो, मैं यहाँ पे इस पे काम करता हूँ, करता हूँ या करूँगा, पण यासाठी मला एक वेल्डर व एक फोरमन यांची गरज आहे। लेकिन राइटर ने क्या बोला कि मैं काम तो करूँगा, लेकिन मुझे इसके लिए एक वेल्डर की ज़रूरत है जो वेल्डिंग करेगा। हो सकता है कि आप समझ के चलिए कि कुछ वेल्डिंग का काम वहाँ पे राइटर को दिखाई दिया होगा। और एक फोरमन चाहिए, फोरमन मतलब फोरमैन बोलते हैं जिसको, काम गारांचा मुख्य, मतलब एक जो वर्कर रहेगा उसका जो हेड रहेगा, जिसको राइटर अगर हेड को बता देगा कि ये काम करना है तो वो अपने पूरे वर्कर को बता देगा और वो सारे काम फटाफट हो सकते हैं। तो राइटर ने बोला कि मैं तो काम करूँगा, पण यासाठी मला एक वेल्डर व एक फोरमन यांची गरज आहे, तो इसकी ज़रूरत है। तेव्हा मला सांगण्यात आलं, तो तब मुझे क्या जवाब मिला या मुझे क्या कहा गया, तुला आता काहीच मदत मिळणार नाही। राइटर को ये बोला गया कि तुमको अभी कुछ भी मदद नहीं मिलने वाला है, ना आपको वेल्डर मिलने वाला है, ना आपको फोरमैन मिलने वाला, कुछ भी नहीं मिलने वाला, कोई हेल्प आपको नहीं मिलने वाला है। तुला स्वतःलाच सर्व करावं लागेल, तुमको खुद को ही, स्वतःला ही अपने आप से ही सब कुछ करना पड़ेगा, ऐसा राइटर को कहा गया। चलिए इसके आगे देखते हैं। देखिए क्या लिखा कि वरिष्ठांची आज्ञा म्हणून मी सुरुवात केली। और वरिष्ठ मतलब सीनियर्स थे, तो मैंने आज्ञा का अपमान नहीं किया उनका, मैंने पालन किया और मैंने बोला कि चलिए जैसे आपकी आज्ञा है उसके हिसाब से मैं ठीक है मैं शुरू करता हूँ बगैर किसी के मदद से। तो वरिष्ठांची आज्ञा म्हणून मी सुरुवात केली आणि बरीच धडपड करून, बहुत ज़्यादा धड़पड़ करना पड़ा मुझे, संघर्ष करना पड़ा, इतना आसानी से सब काम नहीं हुआ, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए, लेकिन राइटर ने सब फेस किया, सब सॉल्व किया। तो धडपड करून ते काम पूर्ण केलं, राइटर ने वो काम पूरा करके दिखाया बिगर किसी के मदद से। सोचने की बात है स्टूडेंट्स। मग त्यांनी त्या कार्यक्रमाची व्याप्ती वाढवली। फिर राइटर कहता है कि फिर उन्होंने उस जो मैंने काम किया था उसको, उसकी व्याप्ति, मतलब मैंने तो काम ख़त्म कर दिया, इसको देखकर राइटर कहते हैं कि मग त्यांनी, उन्होंने त्या कार्यक्रमाची व्याप्ती वाढवली, उस कार्यक्रम का जो व्याप्ति है, विस्तार है, वाढवली मतलब और बढ़ा दिया, मतलब उसका वॉल्यूम, उसका प्रोडक्शन और बढ़ा दिया। राइटर को मतलब समझिए और काम आ, मिलने लगा। हे करूया, ये करना ये करना है, ते करूया, वो करना है, असं बरंच काय काय म्हणाले। ऐसा बहुत सारी चीज़ें मुझे बोलने को आया कि ये करना है, वो करना है। आणि मग विचारले, मतलब सब जब मैं करते रहा, जैसे जैसा उन्होंने बोला अब मैं करते चला गया, और उसके बाद फिर मग विचारले, तब मुझसे सीनियर ने या डॉक्टर होमी भाभा साहब ने फिर पूछा, आता सांग, अब बोल तुला काय पाहिजे। मतलब अब उन्होंने बोला कि अब बोल कि तुझे क्या चाहिए। मतलब पहले जो राइटर ने बोला था कि मुझे फोरमैन और वेल्डर चाहिए, तो उन्होंने मना किया था कि बोला था कि कोई मदद नहीं मिलेगी और आपको आपका काम खुद करना पड़ेगा। राइटर ने उनकी आज्ञा माना और शुरुआत किया, बहुत धड़पड़ करने के बाद काम पूरा किया, काम को और बढ़ा दिया गया, ये करना है वो करना है, ऐसा सब कुछ बहुत सारी चीज़ों को बोलने के बाद आखिर में फिर एक सवाल आया मेरे पास कि आता सांग तुला काय पाहिजे, अब तू बता कि तुझे क्या चाहिए। तुला वेल्डर मिळेल, तुझे अब वेल्डर चाहिए तो वेल्डर मिल जाएगा, फोरमैन मिळेल, फोरमैन चाहिए तो वो भी मिल जाएगा, आणखी जे हवे असेल ते सर्व मिळेल। उसके बाद और तुझे जो चाहिए तुझे सब मिलने वाला है। यावर मी म्हणालो। अब इतना एक्सपीरियंस होने के बाद राइटर ने बोला कि इस पे, इन बातों पे मैंने कहा आत्ता मला काहीच नको। राइटर ने बोला मुझे कुछ नहीं चाहिए, मी स्वतः सर्व करेन, मैं सब खुद ही करूँगा। तेव्हा ते म्हणाले, इतने अच्छी बात सुनने के बाद फिर उन्होंने कहा, तेव्हा ते म्हणाले, डॉक्टर बाबा ने कहा, काम सुरू करण्याआधीच लोक काय काय मागण्या करतात आणि या वृत्तीमुळेच आत्तापर्यंत ते काम झालेले झालेलं नव्हतं, म्हणून आम्ही तुला वेल्डर व फोरमैन द्यायला नाही म्हणालो होतो। मतलब ये जो काम तुमने लिया था, आपने पहले बोला कि काफ़ी दिन से वो काम बंद है, तो लोग बहुत सारी मांगनियाँ करतात कि ये दे दो मुझे, वो दे दो, तब वो काम करूँगा, और यही वजह है कि अभी तक वो काम पूरा नहीं हुआ था और अब तुम आए हो, तुमने भी शुरुआत वही किया और हमने तुमको जवाब दिया, लेकिन तुमने अपने आप से करने को वो तैयार हो गए, म्हणून आम्ही तुला वेल्डर व फोरमैन द्यायला नाही म्हणालो होतो। तो राइटर ने बोला इसीलिए हम तुमको भी क्या सोचे थे कि ना वेल्डर देंगे ना फोर फोरमैन देंगे, क्योंकि सब लोग ने बहुत सारी मांगनियाँ किया था, मांगा था, लेकिन हमने दिया नहीं और उन्होंने काम भी नहीं किया और इसीलिए वो काम अभी तक अधूरा पड़ा था। यहाँ पे देखिए वही लिखा है कि तेव्हा ते म्हणाले की काम सुरू करण्याच करण्याआधीच, मतलब काम आप जब कोई शुरू करते हो उसके पहले ही लोग या कोई भी लोग काय काय मागण्या करतात, क्या क्या चीज़ की मांगनी करते हैं, आणि या वृत्तीमुळेच, और ये जो उनका नेचर होता है, इस नेचर की वजह से आत्तापर्यंत ते काम झालेलं नव्हतं और अभी तक वो काम पूरा नहीं हो पाया था, म्हणून आम्ही तुला वेल्डर व फोरमैन द्यायला नाही म्हणालो होतो, और इसीलिए हम तुमको वेल्डर भी देने के लिए और फोरमैन देने के लिए ना बोल थे। मात्र आता तुझ्या हाताखाली पाहिजे तेवढे लोक घे, लेकिन हाँ अब तुझे चाहिए तो तेरे हाथ के नीचे मदद करण्यासाठी, हाताखाली मतलब अपने हाथ के नीचे पाहिजे तेवढे लोक घे। आता ते तुझं ऐकतील, अब वो तेरा सुनेंगे भी, अब तेरे हाथ के नीचे, तेरे मतलब हाथ, हाथ के नीचे आप समझे रहेंगे, हेल्पर जो रहेंगे आपके साथ, अब वो तुम्हारा बात भी सुनेंगे। आता ते तुझं ऐकतील, अब वो तुम्हारी बातों को सुनेंगे, कारण त्यांनी पाहिले, क्योंकि उन्होंने देखा है, जो तुम्हारे साथ काम करेंगे उन्होंने ये देखा है कि तू हे करू शकतोस, क्योंकि तूने ये खुद करके दिखाया और ये तू कर सकता है। आणि आता हे ही लक्षात घे, और तू एक चीज़ अब दिमाग में बैठा ले, राइटर को कहा गया कि एकटा माणूस जास्त काम करू शकत नाही। एक नया टीचिंग बताया कि चलो मैंने तुमको ये सिखा दिया कि आप खुद का काम खुद कर सकते हो, तो अब अगर आपको काम अपने मदद के लिए कोई चाहिए तो लो, क्योंकि काम जब फैलाया जाएगा, व्याप्ति किया जाएगा, उसको बढ़ाया जाएगा, तो एक अकेला इंसान वो ज़्यादा से ज़्यादा जो काम है वो नहीं कर सकता है। थोडक्यात काय, थोड़े में क्या, तर तुम्ही करू शकत शकता हे आधी दाखवा। थोड़े में ये बोलता हूँ मैं, राइटर अ, सामने वाले ने, अ, मतलब डॉक्टर भाभा ने ये कहा कि थोड़े में आपको ये बताना चाहता हूँ, तर तुम्ही करू शकता हे आधी दाखवा। मतलब जो काम आप करने चल रहे हो और आपके नीचे जो हेल्पर हैं, पहले उन हेल्पर को आप ये बताओ कि जिस जो काम मैं तुमसे कराने चल रहा हूँ, ऐसा मत सोचो कि वो काम मुझे नहीं आता है। तो तर तुम्ही करू शकता हे आधी दाखवा। वो काम तुम कर सकते हो ये पहले उनको बता दो अच्छी तरह कि जो तुमको मैं काम दे रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं अनाड़ी हूँ, वो मुझे नहीं आता और तुम्हें ही करना है, मैं तुम्हारे पर डिपेंड हूँ। मग इतरांना काम सांगा, और तब जाके फिर आप काम करो। जो काम आपको किसी को देना है पहले वो आ, काम आपको आना चाहिए और फिर आप इतरांना, बाकी लोगों को वो काम आपको देना है। आपल्याला येत नसताना, अगर वो काम अपने को नहीं आता है, आपल्याला येत नसताना दुसऱ्यांना काम सांगणं, दूसरे को अगर काम आप बोलते हो, योग्य नहीं, ये ठीक नहीं है। हा धडा त्या दुसऱ्या अनुभवातून मी शिकलो। तो ये दूसरा जो अनुभव है उसमें से मैं ये सीखा कि जो काम आपको करना है सबसे पहले उसके लिए आप मांगनी मत करो। जिससे अगर आपको पढ़ाई करना है, अगर आपके पेरेंट्स बोलते हैं कि पढ़ो, तो आप बोलोगे कि नहीं मुझे एक कमरा चाहिए, एक अलग कमरा चाहिए, एक टेबल चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, तो तब अगर आप ऐसा सोचोगे तो आपका काम शुरू ही नहीं होगा। क्योंकि जीवन में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कैंडल में भी पढ़ के टॉप किए हैं। अब ये सोचना है आपको, तो ये मांगनी मत करिए। दूसरा कि आपको दिया गया जो काम है वो खुद से शुरू करिए, मदद लीजिए। अगर मदद नहीं मिल पा रहा है तो ऐसा मत कि आप छोड़ दीजिए, आप खुद से ट्राई करिए, रास्ते निकल जाते हैं, ये सारे चीज़। और यहाँ पे तो पढ़ाई का था, अब यहाँ पे जो बात है वो ये है कि अगर आप किसी को काम दे रहे हो तो वो काम आपको पहले आना चाहिए, क्योंकि तभी वो सामने वाला काम करने वाला ये मान के चलेगा कि अगर मैं नहीं कर पाऊंगा तो इसको आता है, या इसको आता है तब ये मुझे काम दे रहा है, ये अनाड़ी नहीं है, मेरा बॉस अनाड़ी नहीं है। तो हा धडा, ये जो सीख है त्या दुसऱ्या अनुभवातून मी शिकलो, मैं दूसरे अनुभव से वो धड़ा मैंने सीखा। अब देखिए राइटर कंक्लूड कर रहे हैं कि तर मुलांनो जवळपास पन्नास वर्षांपूर्वीचे हे दोन अनुभव मला आजही खूप महत्त्वाचे वाटतात। राइटर कहते हैं कि ये अभी जो मैं ये बताया हूँ, ये लेटर जो लिखा हूँ, इस लेटर लिखने से पहले पचास साल बीत चुके हैं और वो जो दो अनुभव मैंने आपको बताया है इसका महत्व जो है मुझे आज तक लगता है। मैं जानता हूँ कि इसमें बहुत राज वाली बात है, ये बहुत कम लोग समझ पाते हैं और जो समझ पाता है वो अपने लक्ष्य को ज़रूर पाता है। यातील आशय मतलब हेतु, लक्ष्य आपका जो है तुम्ही आताच नीट समजून घेतलं। अगर इसके पीछे क्या आशय है, इसके पीछे राइटर क्या बताना चाहता था, अगर आप इसको अभी समझ लेते हो, अच्छी तरह समजून घेतलं, तर मोठे होण्याच्या प्रक्रियेत जैसे जैसे आपकी आप तरक्की करोगे, मतलब बड़े हो जाओगे, तुम्हाला त्याचा फायदाच होईल। आपको उसका ज़रूर फ़ायदा होगा, एकदम गारंटी है, याची मला खात्री है, ये इसका मुझे पूरी तरह विश्वास है। तो चलिए ये पार्ट यहाँ पे ख़त्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.